हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आप सभीका न्यू फ्रेश वीडियो में स्वागत है और बहुत ही जल्दी आपको कलरोई 6 में एप स्टार्ट अप एंड क्लोजिंग अनिमेशन स्पीड का एक लेटेस्ट ऑप्शन मिलने वाला है तो इस ऑप्शन को यूज कैसे करना है कहा पी ये ऑप्शन आपको मिलेगा क्या इसके फाइद है सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएगा लेकिन उससे पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करके रखना है ताकि आपको ऐसी वीडियो की नोटिविक्शन आगे भी मिलती रहे तो इस ऑप्शन को अनेबल करने के लिए सबसे पहले जो है आपको सेटिंग को पंच करना पड़ेगा देन उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग को आपशन मिलता है और उसके बाद आप डायरेक्ट चले जाओगे आपके होम स्क्रीन एंड लॉक्स्क्रीन मैगजीन में चेक करोगे तो यहाँ पे जो आपको एप animation speed मिलती है वो नॉर्मल मिलती अगर आप किसी भी एप को open करके देखोगे तो आपको जो speed मिलेंगी वो normal speed मिलेंगी अगर आप यहाँ पे जाके लेकिन अगर अगर आप यहाँ से अपनी जो app startup and closing animation की speed अगर आप fast रखते हो याफ पिर slow रखते हो तो उसकी हिसाब से जहे आपको यहाँ पर आप animation की speed मिलेंगी यहाँ पर आके अगर आप fast को चूज is करते हो तो जो आपकी approximation की speed है वो fast हो जाएंगी अगर आप normal में रखते हो तो normal रहेंगी और आप slow पर रखते हो और जिने नॉर्मल रखना है वो नॉर्मल भी रख सकते हैं दोस्तो जो ये new option है ना वो मेरे C1 में available नहीं है मैंने अच्छी तरीके से अपने device को check किया है and check करने के बाद जो है result कुछ ऐसा मिला कि जो ये option है वो मुझे कहीं पर भी नहीं मिला तो आप एक बार अपने device को check कर लो भाई अगर आपके device में ये option मिलता है तो काफी अच्छी बात है नीचे comment करके भी बता देना कि आपके device में ये option available है या फिर नहीं देखते ही कि जो ये option and जो change है वो कब तक हमारे realme के device में आ जाता है भाई बस इतना ही था आप लोगों को बता और कुछ मुझे और update या फिर कुछ इसके अगेंस news मिलती है तो मैं आपको जरूर वीडियो बना के दूंगा भाई and subscribe करके रख देना ताकि आपको वीडियो की notification मिलती रहे subscribe जरूर करना भाई बहुत ही जादा जरूरी है मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए good day take care bye bye